रोमांचक मुकाबले में न्यूजीलैंड के सामने भारतीय टीम को हारते हारते जीत मिली है, जहां माइकल ब्रेसवेल की शतकीय पारी नाई है किसी भी काम, क्योंकि मोहम्मद सिराज ने गेंदबाजी के साथ शानदार दिया था अंजाम। किस तरह से मोहम्मद सिराज ने भारत को हारे हुए मुकाबले में जीत दिलवाई है, किस तरह से मोहम्मद सिराज के उस ओवर में भारतीय टीम ने बेहतरीन कमबैक किया है, जिसकी बदौलत भारत को इस श्रृंखला में एक शून्य की शानदार बढ़त मिल चुकी है। इसके बारे में करेंगे बातचीत इस वीडियो में, अंत तक बने रहिएगा हमारे साथ। एक समय पर लगा था जब न्यूजीलैंड ने 110 के स्कोर पर पांच विकेट खो दिए थे कि भारत इस मुकाबले को बहुत आसानी से जीत जाएगा, लेकिन वहां से मिचेल सैंटनर और माइकल ब्रेसवेल के बीच में हुई एक सौ बासठ रनों की साझेदारी जो सातवें विकेट के लिए आई, वहां से लग रहा था कि भारतीय टीम शायद ये मुकाबले को हार जाएगी, लेकिन जब मोहम्मद सिराज अपने स्पेल का आखिरी ओवर फेंकने आए, यानी कि पारी के छियालीसवें ओवर में मोहम्मद सिराज ने लगातार उस ओवर की चौथी और पांचवी गेंद पर दो सफलताएं ली। पहले सेट बल्लेबाज अर्धशतक बनाने वाले मिचेल सैंटनर को पवेलियन का रास्ता दिखाया, तो उसके बाद मियां भाई ने पहली ही गेंद पर शिपले को वापस पवेलियन का रास्ता दिखाया। वहां से कहीं ना कहीं भारतीय टीम ने कमबैक जरूर कर लिया था, लेकिन अभी भी क्रीज पर मौजूद थे न्यूजीलैंड के खतरनाक बल्लेबाज, शानदार फॉर्म में चल रहे शतक बनाने वाले माइकल ब्रेसवेल। माइकल ब्रेसवेल जरूर आखिरी दम तक लड़ते रहे, लेकिन जीत अंततः भारतीय टीम की झोली में आई है। एक समय पर ऐसा भी प्रतीत हो रहा था कि shubmangill का दोहरा शतक और मोहम्मद सिराज की चार विकेट्स पूरी तरह से बेकार जाएंगी और भारतीय टीम को इस मुकाबले में हार का सामना करना पड़ेगा, लेकिन अंततः सलाम है हमारी डेथ गेंदबाजी को, किस तरह से हारते हारते मुकाबले को बचाया। सलाम है मोहम्मद सिराज की बेहतरीन गेंदबाजी को, जहां भारतीय टीम ने अंततः मुश्किल से तीन सौ उनचास रनों को डिफेंड करते हुए एक शून्य से इस सीरीज में बढ़त प्राप्त कर ली है। जहां वहां से आखिरी छह गेंदों में न्यूजीलैंड को जीत के लिए बीस रन चाहिए थे। shardulthakur गेंदबाजी पर आते हैं, पहली गेंद पर छक्का जरूर लगा, अगली गेंद पर वाइड भी आई। वहां से अगली गेंद पर shardulthakur ने ब्रेसवेल को एलबीडब्ल्यू आउट करके भारत को बारह रनों से बड़ी और रोमांचक जीत दिलवाई।
दीजिए अपनी राय हमें कमेंट सेक्शंस में। मोहम्मद सिराज और shubmangill की शानदार परफॉर्मेंस के बारे में क्या कुछ है आपका कहना? आपके अकॉर्डिंग किस खिलाड़ी की वजह से भारत को मिली है जीत, बताइए उसका नाम हमें कमेंट सेक्शंस में। और इस वीडियो को देखने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद।